जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A to Z jobs में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इस चैनल पर हम आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी ऑफलाइन या ऑनलाइन फॉर्म निकलते हैं उनके बारे में उचित जानकारी प्रदान करते हैं। साथ में भर्ती से रिलेटेड जो भी इश्यू, जैसे जिस तरह की फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म कब तक भर सकते हैं, कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, आपके एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, एग्जाम होने के बाद रिजल्ट कब तक आएगा, कट ऑफ क्या रहेगी, आरटीआई की प्रोसेस क्या चल रही है, पूरी जानकारी हम वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं। जैसा कि मैं कल लाइव भी आया था ITBP tradesman के रिगार्डिंग, और अगर कोई बच्चा आर्मी की तैयारी कर रहा तो टीए की वेट कर रहा तो टीए की के लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है जो जोन वन टू थ्री फोर, मतलब इंडिया में जितने चार ही जोन है टीए भर्ती के, तो चारों जोनों की जो रैली है 2021 की, वो मैंने उसमें बताई है। तो आप वो भी मेरे चैनल के लिंक पर जाकर भी आप देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा, ITBP new vacancy 2021 की फॉर्म कब भरे जाएंगे और एक नया इश्यू चला हुआ है ITBP tradesman का, आरटीआई का, मतलब कोर्ट केस का, और साथ में ड्राइवर का। तो पहले हम बात करेंगे ITBP tradesman की, क्योंकि सबसे ज़्यादा इश्यू इसी पे हो रहा है, सबसे ज़्यादा वीडियो इसी को बना रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि ITBP tradesman हाईलाइट हो गया है और अब जितने भी यूट्यूबर हैं वो ITBP tradesman के पीछे लगे हुए हैं कि ITBP tradesman की वीडियो बनाओ, व्यू में जाएगी, चाहे कुछ भी छाप दो, कुछ भी बोल दो। मतलब एक ट्रेंड हो गया कि कुछ भी बोल दो, हाँ बच्चे देखेंगे, व्यू बन जाएंगे, चैनल का वो हो जाएगा। तो मेरा दोस्तों इस तरह कोई मतलब नहीं। आपने जब से मेरा चैनल बना आपने देखा होगा, मैं ITBP tradesman, मतलब ITBP का भी चल रहा तो मैं ITBP की वीडियो बना रहा हूँ। मेरे चैनल पे सबसे ज़्यादा वीडियो ITBP की है, क्योंकि मैं ओरिजिनल जो रिपोर्ट होती है वो एनालाइज करके ही आपको बताता हूँ। जिस तरह मैंने आपको पहले बताया था कि एनिमल ट्रांसपोर्ट का फाइनल रिजल्ट आपका बन चुका है, तो आपने देखा भी होगा, फिर थोड़े दिन बाद वो फाइनल रिजल्ट भी आ गया और सेम वही रोल नंबर थे। तो मैं एनालाइज करके ही वीडियो बनाता हूँ। तो आज बात करूँगा, एक चैनल है, मैं उसका नाम ही ले रहा हूँ डायरेक्ट, वैसे तो उस चैनल का नाम है गायत्री ऑफिशियल। मुझे पता आप जाकर सर्च करोगे, लेकिन सर्च नहीं करोगे तो अच्छा रहेगा। गायत्री ऑफिशियल, उसने एक वीडियो डाली अभी भी, मतलब डाली थी ITBP के रिगार्डिंग ही, ट्रेडमैन का। वो वीडियो थी, इसमें आपको इसने बताया गया था कि एक कि ITBP की जो वैकेंसी है ये कैंसिल होनी चाहिए ट्रेडमैन की वगैरह, और कुछ अनाप शनाप इसने बहुत से कैंडिडेट को बोला था। और मैं सबसे बड़ी बता दूं, एक ये ऐसा बंदा है, अगर बात करने का भी, अगर किसी को इससे बात करनी है तो उसके पैसे मांगता है।
बात करने के पैसे मांगता, तो इसको सोच लो आप कितना गिर सकता है ये इंसान। इसको किसी से मतलब नहीं है, मेरी इससे कोई पर्सनली दुश्मनी भी नहीं है, लेकिन as a behalf of the candidates मैं इस चीज़ें बोल रहा हूँ कि सिर्फ बच्चों के पैसे लेकर आप आरटीआई भी बच्चों के पैसे लेकर, आपने पीछे भी था जब itbp tradesman के एग्जाम पर आरटीआई लगानी थी, कोर्ट केस करना, तो इसने भी तब भी यही बोला था कि मेरे पास पैसे भेज दो मैं आरटीआई लगा दूंगा। अगर तुम आप आरटीआई नहीं लगा सकते खुद के पैसे से, खुद आप किसी बच्चे से बात नहीं कर सकते, तो फिर आप चैनल क्यों चला रहे हो? चैनल को बंद कर लीजिए, क्योंकि आपका चैनल तो कैंडिडेट की वजह से ही चलना है, बिना कैंडिडेट के तो आपका चैनल चलना ही नहीं। तो इसने एक अभी वीडियो दिखाई, उसमें एक बच्चे ने इससे पूछा कि सर ये फालतू बकवास है, ये वो है, तो इसने बोला कि आप तेरी औकात नहीं है, आप न्यूज़ वाले से पूछ ले, अगर तेरे में औकात है तो न्यूज़ वाले से बात कर। भाई एक बात बताओ, न्यूज़ वाले से बात करने में कितनी औकात चाहिए? न्यूज़ वाले से तो कोई भी बात कर सकता है। दैनिक भास्कर का नाम ले रहा था कि जब ये न्यूज़ में छप जाएगी तो बात करना। और मैं आपको एक स्क्रीनशॉट और दिखा देता हूँ, दो तीन। एक तो मैं दिखाऊंगा आपको कोर्ट केस का, एक कौन सा कोर्स के, और एक जो ये बच्चों से पैसे मांगता है उसके। ये देख लीजिए, एक बच्चे ने इनसे इन्फॉर्मेशन मांगी तो उन्होंने बोला मैं ऑपरेटर बोल रहा हूँ ब्रदर, आप कॉल पर हमारे सर से डिस्कस कर सकते हो, कॉलिंग फीस फिफ्टी रुपीज़ पे करके। मतलब बात करने के भी ये जो बंदा है ये चार्ज करता है पचास रुपये। और ये है आपका हाई कोर्ट में जो अभी अभी रीट डाली है, जो नरेंद्र सन ऑफ सरी पता नहीं हाइड है और राजेश कुमार, इन्होंने जो itbp के रिगार्ड ट्रेडमैन के रिगार्डिंग है इन्होंने रीट डाली है। Union of India through secretary ministry of home affairs government of India New Delhi, S B civil writ petition under article 226 of the constitution of India. और ये है इसमें जो एडवोकेट का नाम है सुनील कुमार सैनी, जो तीन छः दो हज़ार इक्कीस मतलब कि आज बारह अड़तीस चौवन साढ़े बारह बजे लगभग इन्होंने ये केस डाला है itbp tradesman का। इनका केस ये है कि जो भर्ती है वो रिटर्न बेस पे बनेगी या ट्रेड टेस्ट के नंबर लगेंगे। अब अकल के अंधो, मैं तुमसे एक बात बोलता हूँ, अगर पीडीएफ लॉन्च की तो पीडीएफ में क्या था, साठ परसेंट आपके रिटर्न के लगेंगे, चालीस परसेंट आपके ट्रेड टेस्ट के लगेंगे। चलो मान लेते हैं आपको फिर भी कोई डाउट है, आप ड्राइवर का, ड्राइवर की पीडीएफ उठाइए। ड्राइवर में एक चीज़ लिखी हुई है, सिलेक्शन होगा जो रिटर्न पे होगा, ट्रेड टेस्ट पे नहीं होगा। अगर ऐसा था तो उसमें भी वो पार्टीशन कर देते कि आपके साठ नंबर रिटर्न के हैं, चालीस नंबर ट्रेड टेस्ट के हैं। उसमें ड्राइवर में तो उन्होंने नहीं बोला, ड्राइवर में आपका सिलेक्शन रिटर्न बेस पे होगा, स्किल टेस्ट आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर था, और ट्रेडमैन में आपका ट्रेड प्लस रिटर्न दोनों के आपके नंबर जुड़ेंगे और तब जाके आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार होगी।
तो अभी गायत्री ऑफिशियल वाला क्या कर रहा है, बच्चों को गुमराह कर रहा है कि जल्दी से केस ठोक दो। सभी को पता है भाई साहब, चार पाँच दो हज़ार सत्रह में वैकेंसी निकली थी, दो हज़ार इक्कीस का हाफ आ गया, रिजल्ट का भी कोई पता, अब रिजल्ट आने वाला है तो अभी ये बच्चों के बोल रहे हैं कि केस ठोक दो। और मैं आपको एक और बता दूं, केस वही बच्चा डालेगा जिसके नंबर कम है। अगर ज़्यादा नंबर है तो वो केस नहीं डालेगा, क्योंकि उसको पता है कि मैं केस डालूंगा तो भर्ती और लटकेगी। जिसके कम नंबर हैं, जिसने जैक लगवाने की कोशिश कर रहा है, जैक वाला भी नहीं डालेगा, क्योंकि अगर जैक वाला आरटीआई लगाएगा तो प्रॉब्लम उसको भी है। तो जिन बच्चों के कम नंबर है ना, सिर्फ वही वही आरटीआई लगाएगा, वही कोर्ट केस करेगा और कोर्ट केस नहीं करेगा, क्योंकि सबको पता है कि दो बार भी एग्जाम हो लिया, जो भी ऊंच नीच या जो होना था वो हो चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता। अब तो सिर्फ ये है कि रिजल्ट डिक्लेयर करवाओ जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो जाए। अब कोर्ट केस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अब इस तरह लटकाते रहोगे तो ये साल भी चला जाएगा। और हाँ, बहुत से बोल रहे हैं भर्ती, ये सोच रहे हैं कि भर्ती कैंसिल हो जाएगी, तो दिमाग से वहम निकाल दीजिए, भर्ती कैंसिल नहीं होगा, रिजल्ट आपका आने वाला है। और अब अगर दो तीन दिन के अंदर रिजल्ट नहीं आया तो आपका फिर थोड़ा लंबा भी चल सकता है। अगर ये रिट के लिए itbp ने भी जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि हाई कोर्ट के ऑर्डर है तो उनको भी बताना पड़ेगा कि क्या क्या चीज़ है, क्या आपका सिलेक्शन प्रोसेस, तो थोड़ा बहुत टाइम और लग सकता है। और अगर इससे पहले इनका जो प्रोसेस स्टार्ट होता है कंप्लीट, इससे पहले itbp result declare करती है तो फिर कुछ नहीं हो सकता, फिर तो आपका रिजल्ट आने के बाद मेडिकल स्टार्ट हो जाएंगे। अब दूसरा है आपका ड्राइवर का। ड्राइवर का इस केस से कोई लेना देना नहीं है, ड्राइवर वालों के लिए टेंशन की बात नहीं है। ड्राइवर का आपका रिटन एग्जामिनेशन के बेस पे आपका रिजल्ट बनेगा जो हंड्रेड मार्क्स का था। उसके बाद आपकी कट ऑफ आएगी, दो कट ऑफ आएंगी, एक्सटेंडेड और मेन। मेन में जिसका सिलेक्शन होगा वो अगर मेडिकल फिट होता तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन है, और अगर री मेडिकल में भी वो अनफिट नहीं हो पाता तो एक्सटेंडेड वालों के ज़्यादा चांस हो जाते हैं। मतलब एक परसेंट चांस आपका एक्सटेंडेड वालों का है, नाइन्टी नाइन परसेंट आपका फाइनल वालों का है। मेडिकल और आपका itbp बेस हॉस्पिटल में होगा दोनों का, न्यू दिल्ली में, ट्रेडमैन का भी और ड्राइवर का भी। फिर आपको अलग अलग ट्रेनिंग के लिए बीटीसी बानो आपकी ट्रेनिंग होगी, बेसिक ट्रेनिंग सेंटर, और फिर आपको पोस्टिंग के दो अलग अलग पोस्टिंग पर भेज दिया जाएगा। ये था आपका itbp tradesman और ड्राइवर का। अब बात करता हूँ न्यू वैकेंसी की, कि न्यू वैकेंसी कब आने वाली है। तो न्यू वैकेंसी आपकी वो itbp की एक तो जीडी के थ्रू आने वाली है, जो Ssc Gd है उसमें भी itbp की वैकेंसी है। अगर जीडी के थ्रू कोई ज्वाइन करना चाहता है, अठारह से तेईस एज है, तो उसके लिए सबसे अच्छा मौका है जीडी से ज्वाइन करें, क्योंकि ट्रेडमैन का मैंने पीछे वीडियो में बताया था कि क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। ट्रेडमैन के मैंने बता दिए हैं। अगर आपको जल्दी प्रमोशन चाहिए तो आप जीडी के थ्रू या हेड कांस्टेबल मिनिस्टीरियल और मोटर मैकेनिक के थ्रू आपका जल्दी प्रमोशन होता है।
तो आप वहाँ से भी जा सकते हैं। अगर आपकी एज आ जाती है तेईस से ऊपर और जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फिर आप और भी ट्राई कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोलता कि आप वो फॉर्म मत भरो और जो निकलेंगे आप वो फॉर्म भी डालो, लेकिन मेहनत बराबर की करो क्योंकि सिलेबस सेम है दोनों का। सिलेबस आपका सेम रहेगा एसएससी के थ्रू भी और जो ITBP की डिपार्टमेंटल भर्ती है उनके थ्रू भी। अब न्यू वैकेंसी आपकी आने वाली है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, जिसमें ट्वेल्थ मांगी जाएगी आपकी, किसी भी स्ट्रीम से हो, ना ही कोई परसेंटेज रिक्वायर्ड है। अगर आपके चालीस परसेंट भी आप तब भी फॉर्म डाल सकते हैं। आप चाहे आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं, मेडिकल नॉन मेडिकल कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फॉर्म डाल सकते हैं। इसमें आपका क्या होगा, पीईटी, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट या पीएमटी, उसके बाद आपका रिटन, टाइपिंग, डॉक्यूमेंटेशन और मेडिकल ज्वाइनिंग। दूसरी आएंगी आपकी टेलीकम्युनिकेशन की। टेलीकम्युनिकेशन में आपकी से ट्वेल्थ मांगी जाएगी, नॉन मेडिकल और मेडिकल दोनों में से डाल, और साथ में अगर कोई अगर इसके पास नहीं है, मतलब साइंस से नहीं की हुई है, तो वो रेडियोग्राफी का डिप्लोमा है तो वो भी फॉर्म डाल सकता है। इसमें जो टेलीकम्युनिकेशन में बात कर रहा हूँ मैं, आईटीआई का डिप्लोमा टेलीकम्युनिकेशन का किसी के पास है, डिप्लोमा है कुछ भी है, तो वो भी टेलीकम्युनिकेशन के फॉर्म डाल सकता है। हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल दोनों आएंगी टेलीकम्युनिकेशन की। फिर है बात आपकी हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल मोटर मैकेनिक की। मोटर मैकेनिक में आपके आईटीआई मांगी जाएगी मोटर मैकेनिक से, और साथ में एक्सपीरियंस मांगा जाएगा। ग्रुप सी की पोस्ट है, इक्कीस हज़ार सात सौ से आपकी सैलरी स्टार्ट होती है। और हेड कांस्टेबल की बात करो तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ आपका बेसिक पे है, इक्कीस हज़ार सात सौ आपका जीडी ट्रेडमैन और जो अलग कांस्टेबल रैंक है उनका आपका इक्कीस हज़ार सात सौ रहेगा। अब एक बात और मैं बता देता हूँ कि जीडी का मैं क्यों बोला कि जीडी और जो मोटर जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल प्रमोशन ज़्यादा क्यों, ट्रेडमैन में क्या है कि ट्रेडमैन में आपको थोड़ा टाइम लगाना पड़ेगा उसी ट्रेड में, फिर आप ट्रेड को कन्वर्ट करके जीडी में आएंगे। आप डायरेक्ट दूसरी पोस्ट पे नहीं जा सकते, आपको या तो एग्जाम देना पड़ेगा। अगर प्रमोशन बाय प्रोसेस की बात करें तो फिर आपका लेट प्रमोशन होता है ट्रेडमैन वगैरह में। अगर हाँ आपको फील्ड की नौकरी नहीं करनी पड़ती, इसमें ये बेनिफिट है। बाकी में आपकी फील्ड की नौकरी होती है, ड्राइवर भी फील्ड की है, आपकी जीडी भी फील्ड की है, टेलीकम्युनिकेशन भी फील्ड की है, आपकी जो कैंप के अंदर की ट्रेडमैन की आपकी नौकरी रहती है। तो बहुत से बच्चों का प्रश्न है कट ऑफ का कि कट ऑफ क्या रहेगी, रिजल्ट कब तक आएगा। तो रिजल्ट आपका अगर ये प्रोसेस नहीं डली, मतलब कोर्ट केस वाला जो ये पैगिनेशन स्टेटस है अगर, तो फिर आपका रिजल्ट लेट होगा। अगर ये डल गई तो, नहीं डली तो आपका लेट होगा। तो ये जानकारी थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। कट ऑफ के लिए मैंने पीछे वीडियो बना चुका हूँ मैं। और हाँ, एक पॉइंट और है बच्चों का कि वैकेंसी कितनी इंक्रीज हुई है। वैकेंसी का अभी तक कुछ नहीं पता कि किन, कितनी इंक्रीज हुई है। वैकेंसी का आपको पता चलेगा जब आपका रिजल्ट आ जाएगा। जय हिंद दोस्तों।